नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मेरा नाम है सुजीत पांडे, आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों यहां पर आपके लिए lucent यदि आपने पढ़ी है तो lucent के ही क्वेश्चन है, सुपर फास्ट सौ क्वेश्चन है, तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिए और कोशिश करिए पचास क्वेश्चन आपके सही आए। mcq फॉर्मेट में है, मेरे हिसाब से तो ईजी है, पंद्रह बीस टफ होंगे, बाकी ईजी है, तो कम से कम पचास क्वेश्चन बनने चाहिए। करें स्टार्ट वीडियो को। चलिए, भारत का सबसे छोटा नदी द्वीप उमानंदा किस नदी पर स्थित है? तो सबसे छोटा नदी द्वीप है उमानंदा, ये आपका स्थित है ब्रह्मपुत्र नदी पर, ठीक है। सबसे बड़ा भी वही है और सबसे छोटा भी ब्रह्मपुत्र नदी पर है, उमानंदा नाम है। भारत की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो भारत की सबसे लंबी सहायक नदी यमुना है, गंगा की सहायक है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। गंगा यमुना से कहां मिलती है, कमेंट करके बताइए। गंगा और यमुना का जो मिलन है वो कहां पर होता है, किस जगह पर, किस शहर के समीप, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। भारत का पेरिस किस शहर को कहा जाता है? तो भारत के पेरिस के नाम से फेमस है आपका Jaipur, option number D Jaipur यहां पर सही आंसर हो जाएगा। आंसुओं का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो आंसुओं का प्रवेश द्वार कहा जाता है बाब अल मंदब को, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा मस्जिद, सबसे बड़ी मस्जिद जामा मस्जिद कहां पर स्थित है? तो जामा मस्जिद जो है ये दिल्ली में स्थित है, option number A Delhi, option number C Delhi यहां पर सही आंसर हो जाएगा। भारत की सब, भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान थार का रेगिस्तान है, ऑप्शन नंबर ए थार मरुस्थल राइट आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा गुंबज, गोल गुंबज कहां पर स्थित है? तो भारत का सबसे बड़ा गुंबज गोल गुंबज ये आपका स्थित है बीजापुर में, ऑप्शन नंबर सी बीजापुर यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश कौन सा है? <clears throat> जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी है, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा। मध्य रात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है? तो मध्य रात्रि के सूर्य का देश नॉर्वे को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर डी नॉर्वे यहां पर सही आंसर है। हजारों झीलों की भूमि किसे कहा जाता है? तो हजारों झीलों की भूमि फिनलैंड को कहा जाता है, option number B Finland right answer हो जाएगा। उगते सूर्य का देश किसे कहा जाता है? तो उगते, उगते हुए सूर्य का देश जापान को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है आपका Rajasthan, option number A Rajasthan सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा बांध यदि आएगा तो टिहरी बांध सबसे ऊंचा है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह आपका इंडोनेशिया द्वीप समूह, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। भारत में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है? तो सर्वाधिक वर्षा सबको पता है मासिनराम में, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भारत में सबसे कम वर्षा किस स्थान पर होती है? तो सबसे कम वर्षा वाला स्थान वाला जो है वो है आपका लेह। लेह को जो है बर्फीला मरुस्थल भी कहा जाता है, लेह को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो जनसंख्या की दृष्टि से है उत्तर प्रदेश और क्षेत्रफल की दृष्टि से है राजस्थान।
आपके लिए दस हज़ार जीके के क्वेश्चन तैयार किए गए हैं, जो पिछले तीस साल से बार बार पूछे गए हैं। यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए, आपको पीडीएफ व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। ये पीडीएफ दस जो है दस हज़ार क्वेश्चन की तीन सौ रुपए में है, लेकिन स्टार्टिंग के जो एक हज़ार बच्चे होंगे, चूंकि ग्रुप डी का एग्जाम चल रहा है, ग्रुप डी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये पीडीएफ। नाइनटी नाइन रुपए में आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। साथ ही साथ रेलवे, एसएससी, पटवारी, पुलिस, इन सभी में आए हुए तीस साल से इकट्ठे किए हुए क्वेश्चन है। दिए गए नंबर पर आप कॉल कीजिए, फोन पे, पेटीएम या फिर आप जो है गूगल पे के जरिए जो है पेमेंट कर सकते हैं। जिस जिसको पीडीएफ चाहिए स्क्रीनशॉट ले लो और हमें वीडियो के बाद आप कॉल कर लेना या व्हाट्सअप कर लेना।
ठीक है, आपको बता चुका हूं अभी थोड़ी देर पहले। जनसंख्या में उत्तर प्रदेश और क्षेत्रफल में राजस्थान। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो भारत की सबसे लंबी नदी है आपकी गंगा नदी। Option number A right answer हो जाएगा, गंगा नदी, जो कि भारत में ही बहती है। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कहा जाता है डॉक्टर विक्रम साराभाई जी को। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। वास्को डी गामा किस देश का निवासी था? तो वास्को डी गामा था आपका पुर्तगाल का निवासी। वास्को डी गामा भारत कब आया था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। वास्को डी गामा भारत कब आया था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए इस प्रश्न का आंसर। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो गौतम बुद्ध जी का जन्म हुआ था पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। भारत का पहला मिसाइल कौन सा है? तो भारत की जो पहली मिसाइल है उसका नाम था पृथ्वी, ऑप्शन नंबर डी। और आप कमेंट करके मुझे बताइए कि भारत का मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? ये प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। आकाश मिसाइल मार करती है, तो जो आकाश मिसाइल है ना आपकी, वो मार करती है जमीन से हवा पर। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, सतह से हवा पे। प्लासी का युद्ध कब हुआ? तो प्लासी का युद्ध जो आपका हुआ यहां पर सही आंसर हो जाएगा सत्रह सौ संतावन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए सत्रह सौ संतावन ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बक्सर का युद्ध कब हुआ? तो बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर है सत्रह सौ चौसठ। मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई? तो मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ छह ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ छह ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान या संगठन इसरो का मुख्यालय कहां पर है? तो इसरो का जो मुख्यालय है वो बेंगलोर में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी बेंगलोर यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। कौन एक टैंक रोधी मिसाइल है? तो टैंक रोधी मिसाइल यहां पर नाग एक टैंक रोधी मिसाइल है। ऑप्शन नंबर ए नाग यहां पर राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चला था? तो जो पहला वर्ल्ड वॉर हुआ था वो उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह तक चला था। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अस्त्र मिसाइल कहां से कहां तक मार करती है? तो अस्त्र मिसाइल जो है हवा से हवा में मार करती है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा, हवा से हवा में मार करती है। भारतीय मिसाइल कार्यक्रम के जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय मिसाइल कार्यक्रम के जनक कहा जाता है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी को, इनको ही मिसाइल मैन कहा जाता है। मैंने आपसे थोड़ी देर पहले क्वेश्चन पूछा था कि मिसाइल मैन किसे कहा जाता है, ठीक है, तो इनको ही मिसाइल मैन कहा जाता है।
हवाई जहाज़ में ब्लैक बॉक्स का रंग कैसा होता है? तो हवाई जहाज़ में जो ब्लैक बॉक्स होता है उसका रंग होता है नारंगी। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। सीसा संचायक बैटरी में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो सीसा संचायक बैटरी में सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। पंच शब्द का प्रयोग किस खेल में यूज़ होता है? तो पंच होता है मुक्केबाजी में, पंच मारना। ऑप्शन नंबर बी मुक्के मारने को पंच मारना कहते हैं। साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? तो साइना नेहवाल का जो संबंध है वो है बैडमिंटन से। ऑप्शन नंबर सी बैडमिंटन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। इंसुलिन का स्रोत क्या है? इंसुलिन का स्रोत जो है आपका अग्नाशय ग्रंथि से इंसुलिन का स्राव होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, अग्नाशय ग्रंथि से। मलेरिया रोग किसके द्वारा फैलता है? तो मलेरिया रोग फैलता है आपका प्रोटोजोआ के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। फैजी किसके दरबार में रहते थे? तो फैजी जो थे वो अकबर के दरबार में रहते थे। ऑप्शन नंबर बी अकबर यहाँ पर सही आंसर है। चार मीनार कहाँ स्थित है? तो चार मीनार जो है आपका वो स्थित है आपका हैदराबाद में। ऑप्शन नंबर सी हैदराबाद सही आंसर हो जाएगा। आपको मुझे बताना है हैदराबाद का जुड़वा नगर किसे कहा जाता है? हैदराबाद का जुड़वा नगर किसे कहा जाता है? अभिनव बिंद्रा का संबंध किस खेल से है? तो अभिनव बिंद्रा का संबंध निशानेबाजी से है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। लोहा का शुद्धतम रूप कौन सा है? तो लोहे का शुद्धतम रूप है आपका पिटवा लोहा। Option number B right answer हो जाएगा, पिटवा लोहा। मलेरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो जो मलेरिया रोग है वो तिल्ली को प्रभावित करता है। ऑप्शन नंबर डी तिल्ली राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, रग्बी फुटबॉल के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो रग्बी फुटबॉल के प्रत्येक पक्ष में यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका टोटल जो खिलाड़ियों की संख्या होती है वो होती है आपकी पंद्रह। ऑप्शन नंबर सी पंद्रह राइट आंसर हो जाएगा। नाव दौड़ किस राज्य का लोकप्रिय खेल है? तो जो नाव दौड़ है वो केरल का लोकप्रिय खेल है। Option number D Kerala right answer है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है मृच्छकटिकम नाटक के लेखक कौन है? तो मृच्छकटिकम नाटक के लेखक शूद्रक हैं। Option number B right answer है। महावीर किस राजघराने में पैदा हुए थे? तो महावीर जी जो हैं वो आपके क्षत्रिय राजघराने में पैदा हुए थे। Option number A right answer हो जाएगा। गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था पटना साहिब में। ऑप्शन नंबर पटना साहिब यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। थॉमस कप का संबंध किस खेल से है? तो थॉमस कप का संबंध है आपका बैडमिंटन से। ऑप्शन नंबर बी बैडमिंटन सही आंसर है। बास्केटबॉल किस खेल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो बास्केटबॉल में पाँच खिलाड़ी होते हैं प्रत्येक पक्ष में। अगला क्वेश्चन देखिए, इकेबना क्या है? तो इकेबना जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा, फूलों की सजावट करने की एक जापानी पद्धति है। दिल्ली शहर की नींव किसे, किसके द्वारा डाली गई? तो दिल्ली शहर की जो नींव डाली गई थी वो डाली गई थी आपका ऑप्शन नंबर यहां पर सी सही आंसर हो जाएगा, अनंगपाल तोममाड़ा द्वारा। Option number C Anangpal Tomara यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो आखिरी मुगल बादशाह था आपका बहादुर शाह जफर सेकंड, मतलब जफर सेकंड। ऑप्शन नंबर यहां पर बी सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। शाह बेखबर।
से किस बादशाह को जाना जाता है? तो शाह बेखबर नाम से जाना जाता है। यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका इस प्रश्न के लिए बहादुर शाह प्रथम को। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। आगरा शहर की स्थापना किस शासक ने करवाई थी? तो आगरा शहर की स्थापना कराई थी सिकंदर लोधी ने। Option number C Sikandar Lodhi right answer हो जाएगा। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? तो टीपू सुल्तान यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका, ये शासक था मैसूर का। तो ऑप्शन नंबर बी मैसूर यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे माना जाता है? तो मराठा राज्य के दूसरे संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं Balaji Vishwanath. Option number B यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा Guru Ramdas ji. Option number A इस प्रश्न के लिए सही आंसर है गुरु रामदास जी। तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? तो तात्या टोपे का मूल नाम था आपका Ramchandra Pandurang ji. Option number A Ramchandra Pandurang ji right answer है। शिवाजी का मंत्रिमंडल क्या कहलाता है? तो शिवाजी के मंत्रिमंडल को कहा जाता है अष्टप्रधान। ऑप्शन नंबर बी अष्टप्रधान यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मुगल वंश का घृणित कायर किसे कहा जाता है? तो मुगल वंश का घृणित कायर फखरुद फर्रुखसियर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी फर्रुखसियर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नवरत्न किस शासक के दरबार में रहते थे? तो नवरत्न जो है वो अकबर के दरबार में थे। Option number A Akbar right answer हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। आदि ग्रंथ के संचालनकर्ता कौन थे? तो आदि ग्रंथ के संचालनकर्ता गुरु अर्जुन देव जी थे। Option number B Arjun Dev ji right answer है। स्वर्ण मंदिर को किसने बनवाया था? तो स्वर्ण मंदिर को बनाने का श्रेय जाता है गुरु अर्जुन देव जी को। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा गुरु अर्जुन देव जी। गुरु मुखी लिपि की शुरुआत किस गुरु के द्वारा हुई थी? तो गुरु मुखी लिपि जो है वो गुरु अंगद जी द्वारा शुरू की गई थी। Option number A Guru Angad ji right answer हो जाएगा। अकाल तख्त की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो अकाल तख्त की स्थापना आपकी गुरु हरगोविंद जी द्वारा की गई। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर है। गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था पटना साहिब में। Option number A Patna Sahib यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। गुरु अर्जुन देव को फांसी की सजा किस शासक ने दी थी? तो गुरु अर्जुन देव को फांसी की सजा दी थी जहांगीर ने। ऑप्शन नंबर बी जहांगीर यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय जो लॉर्ड कैनिन भारत के गवर्नर जनरल थे, यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सही आंसर हो जाएगा डी लॉर्ड कैनिन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। अठारह के विद्रोह का बिहार में नेतृत्व किसके द्वारा किया था? तो बिहार में नेतृत्व किया गया था option number D Kunwar Singh के द्वारा। यहाँ पर कुंवर सिंह ने बिहार में नेतृत्व किया था। ब्लैक होल की घटना कब घटी थी? तो ब्लैक होल की घटना आपकी घटी थी सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सत्रह सौ छप्पन ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए उसके अनुसार आपका ग्रीनलैंड बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Option number C Greenland right answer है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य गोवा है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। भारत का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? तो भारत के स्विट्जरलैंड के नाम से जाना जाता है जम्मू और कश्मीर। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है Godavari, option number D Godavari नदी राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। भारत की सबसे बड़ी ताजे जल की झील कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी की या ताजे जल की झील वुलर झील है, option number A right answer है। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद बल्लभ पंत सागर झील है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो विश्व की सबसे लंबी नदी है आपकी नील नदी या नाइल नदी भी बोलते हैं इसको, option number B right answer हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा महासागर है आपका प्रशांत महासागर, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। हजार हाथियों की भूमि किसे कहा जाता है? तो हजार हाथियों की भूमि के नाम से लाओस फेमस है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा, लाओस। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली द्वीप है। कमेंट करके बताइए माजुली द्वीप किस नदी पर बना हुआ है और किस देश में स्थित है माजुली द्वीप। पिरामिड का देश किसे कहा जाता है? तो विश्व में पिरामिड का देश कहा जाता है मिस्र को, ऑप्शन नंबर डी मिस्र यहां पर सही आंसर हो जाएगा। सोया प्रदेश के नाम से किसे जाना जाता है? तो सोया प्रदेश के नाम से, सोया मतलब सोने वाला, स्लीपिंग वाला नहीं, सोयाबीन वाला सोया, मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश कहा जाता है। विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान सहारा का रेगिस्तान है, ऑप्शन नंबर बी सहारा रेगिस्तान राइट आंसर है। विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो विश्व का सबसे छोटा महासागर आपका हो जाएगा आर्कटिक महासागर, option number B Arctic right answer हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भारत की सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? तो भारत की सबसे लंबी तटरेखा है गुजरात की, ऑप्शन नंबर सी गुजरात यहां पर सही आंसर हो जाएगा। बुलंद दरवाजा कहां पर स्थित है? तो बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में स्थित है, option number D Fatehpur Sikri right answer हो जाएगा। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो जनसंख्या सबसे कम है आपकी सिक्किम में, ऑप्शन नंबर बी सिक्किम में यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो भारत की सबसे ऊंची चोटी है आपकी K two Godwin Austen, option number D right answer है। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा बांध है आपका हीराकुंड बांध, ऑप्शन नंबर यहां पर बी सही आंसर हो जाएगा, हीराकुंड बांध। चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो चीन का शोक कहा जाता है आपको हुआंगो नदी को, ऑप्शन नंबर यहां पर सी सही आंसर हो जाएगा। भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो भारत के मैनचेस्टर के नाम से अहमदाबाद फेमस है, ऑप्शन नंबर अहमदाबाद डी सही आंसर है। सबसे बड़ा प्रायद्वीपीय कौन सा है? तो सबसे बड़ा प्रायद्वीपीय है आपका अरब प्रायद्वीप, ऑप्शन नंबर डी अरब प्रायद्वीप यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? तो एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान आपका गोबी मरुस्थल है, ऑप्शन नंबर एक गोबी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा डेल्टा और विश्व का भी सबसे बड़ा डेल्टा है ये, इसका नाम है Sundarban delta, option number C सही आंसर हो जाएगा। विश्व और भारत का सबसे बड़ा डेल्टा है ये।
अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो विश्व की सबसे बड़ी झील आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, कैस्पियन सागर या कैस्पियन झील विश्व की सबसे बड़ी झील है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है भारत का प्रवेश द्वार किसे माना जाता है? तो भारत का प्रवेश द्वार, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए सही आंसर हो जाएगा, मुंबई को भारत का प्रवेश द्वार माना जाता है, option number D right answer हो जाएगा। विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? तो विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला आपकी जो है एंडीज पर्वतमाला है, ऑप्शन नंबर सी एंडीज पर्वतमाला विश्व की सबसे लंबी है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? तो विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट है। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में क्या कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो भारत की जो सबसे लंबी नहर है वो है इंदिरा गांधी नहर, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा।
दोस्तों आपके लिए हमने मेहनत करके दस हज़ार gk के क्वेश्चन इकट्ठे किए हैं, एक साथ ही दस हज़ार क्वेश्चन आप में से जिस जिसको चाहिए। आपको बता दें, देखिए railway, SSC, TET, teacher eligibility test जो होता है, पटवारी, पुलिस, सभी एग्जामों के लिए क्वेश्चन है और ये पिछले तीस साल से बार बार पूछे जा रहे हैं। आपको यदि ये पीडीएफ चाहिए, आपको एक पीडीएफ व्हाट्सएप पर मिलेगी। ये पीडीएफ तीन सौ रुपये की है और तीन सौ रुपये की ये पीडीएफ केवल निन्यानवे रुपये में अभी आपको मिल रही है। रीज़न ये है कि अभी रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम चल रहा है और अदर एग्जाम भी आने वाले हैं। केवल एक हज़ार बच्चों को ये पीडीएफ निन्यानवे रुपये की मिलेगी। आप में से जिस जिसको ये पीडीएफ चाहिए आप नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। फ़ोन पे, गूगल पे और पेटीएम से आप पेमेंट कर सकते हैं। जिसको भी कोई भी चीज़ पूछना हो व्हाट्सअप आप जरूर करना, ठीक है। नंबर नोट कर लो, नंबर सेव कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो इस चीज़ का, और ये क्वेश्चन आपको ज़रूर फंसेंगे, इतनी गारंटी है। अच्छे से पढ़ोगे तो ज़रूर फंसेंगे।
और ये हो गए आपके 200 क्वेश्चन। ये रहा आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन। इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, रणछोड़ शब्द किससे संबंधित है? वैसे तो आपने रणछोड़ शब्द कृष्ण जी के लिए सुना होगा, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से किससे संबंधित है? मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, उनमें से एक सही है, दादा भाई नौरोजी या फिर मोरारजी देसाई। इनमें से बताइए रणछोड़ शब्द किससे संबंधित है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।